जय हिंद। गाइस सिक्सटीन रुपये का यह penny stock आपको अच्छा खासा रिटर्न बनाकर दे सकता है। कंपनी का नाम है RattanIndia Power Ltd, क्योंकि यहाँ पर कंपनी का काफ़ी अच्छा बिजनेस है। कंपनी भारत की सबसे बड़ी निजी बिजली उत्पादन कंपनी में से एक है और महाराष्ट्र अमरावती नासिक में जो कंपनी के पास में 2700 मेगावाट थर्मल पावर प्लांट की स्थापित क्षमता है और स्टॉक यहाँ पर B S C N S C पर आपको लिस्टेड मिल जाएगा। मार्केट कैप की बात करें तो कंपनी का मार्केट कैप भी कंपनी का काफ़ी अच्छा है, 8882 करोड़ का कंपनी का मार्केट कैप है और करंट प्राइस है 60.5 पैसे का और हाई लगाया था 21.1 का, लो लगा था 4.30 का। और स्टॉक का पी यहाँ पर अपडेट नहीं है, जबकि इंडस्ट्री पी 14.7 का है गाइस। वही बुक वैल्यू 8.13 का है, जबकि कंपनी डिविडेंड यहाँ पर कोई भी पे आउट नहीं करती है। आर ओ सी कंपनी का 8.39 का है जो कम है, जबकि आर ओ ई कंपनी के यहाँ पर अपडेट नहीं है। टेन रुपी फेस वैल्यू की कंपनी है यहाँ पर, जो कि देखने वाली बात है। कंपनी कभी भविष्य में अगर स्प्लाइट देती है एक के बदले 10 शेयर, तो यहाँ पर इन्वेस्टर को अच्छा खासा बेनिफिट हो सकता है। सेल्स कंपनी वन वर्ष के अंदर 3364 करोड़ का कंपनी यहाँ पर जनरेट कर रही है और अर्निंग पर शेयर भी कंपनी का यहाँ पर काफ़ी अच्छा है, 16.6 रुपये का। और कर्ज है कंपनी में 3562 करोड़ का कंपनी यहाँ पर कर्ज है, जबकि रिजर्व यहाँ पर कंपनी का माइनस में है, जो कि यह काफ़ी माइनस पॉइंट कंपनी के लिए हो जाता है। जबकि यहाँ पर फ्री कैश फ्लो 1207 करोड़ का पड़ा हुआ है और कैश भी कंपनी में 462 करोड़ का पड़ा हुआ है। जबकि प्रमोटर होल्डिंग है 44.1% की प्रमोटर होल्डिंग है और सबसे माइनस पॉइंट है कि प्रमोटर ने अपने शेयरों को 88.6% यहाँ पर गिरवी रख रखा है, जो कि सबसे माइनस पॉइंट है। इसमें सिर्फ प्लस पॉइंट यह है कि कंपनी यहाँ पर एफ I S की 2.04% की होल्डिंग है और डी I S के 6.61% की होल्डिंग है और टोटल एसेट कंपनी का 9566 करोड़ का। और यहाँ पर कंपनी ने कोई भी इन्वेस्टमेंट नहीं कर रखा है, जबकि प्रॉफिट ग्रोथ कंपनी का 7.03% का है, सेल्स ग्रोथ कंपनी का 4.11% का है। वही कंपनी के प्लस पॉइंट की बात करेंगे तो यह कंपनी का प्लस पॉइंट है और ये सारे माइनस पॉइंट हैं। कंपनी अपने यहाँ पर कर्ज को कम कर रही है और यहाँ पर कंपनी का लो रिटर्न इक्विटी है। और माइनस पॉइंट की बात करेंगे तो यहाँ पर वही कंपनी के प्लस पॉइंट की बात करेंगे तो यहाँ पर कंपनी का यह प्लस पॉइंट है और यह सारे माइनस पॉइंट है।
तो कंपनी अपने कर्ज को यहाँ पर कम कर रही है। और यहाँ पर माइनस पॉइंट की बात करेंगे तो है कंपनी यहाँ पर लो इंटरेस्ट कवरेज रेशियो और प्रमोटर होल्डिंग यहाँ पर जो कि एट्टी एट पॉइंट सिक्स प्रतिशत यहाँ पर गिरवी रख रखा है। अदर इनकम कंपनी यहाँ पर प्रॉफिट जनरेट करती है, माइनस पॉइंट हो जाता है। तो ये सारी कंपनी के माइनस पॉइंट है। और कंपटीशन की बात करेंगे तो ये सारी कंपनियाँ हैं। और क्वार्टर रिजल्ट के अनुसार कंपनी का सेल्स जो कि ओवरऑल कोई खास इंक्रीज नहीं हुआ है। और पूरे साल की बात करेंगे तो पूरे साल में कंपनी का सेल्स जो कि ओवरऑल इंक्रीज नज़र आ रहा है यहाँ से यहाँ पर। और वही नेट प्रॉफिट की बात करेंगे तो कंपनी के यहाँ पर नेट प्रॉफिट जो कि पहले माइनस में चलता था, जो कि कंपनी अभी प्लस में आई है। तो यह कंपनी के लिए प्लस पॉइंट है कि इस साल कंपनी ने अपने प्रॉफिट को अच्छा खासा इंक्रीज किया है। लेकिन सबसे माइनस पॉइंट है कंपनी यहाँ पर अदर इनकम से प्रॉफिट जनरेट कर पा रही है, जो कि यह माइनस पॉइंट हो जाता है। कंपनी को बिजनेस से अपने प्रॉफिट को जनरेट यहाँ पर करना चाहिए। और रिटर्न की बात करेंगे तो लास्ट साल में अच्छा खासा रिटर्न भी कंपनी ने बनाकर अपने इन्वेस्टर को दिया है और लंबे समय में भी कंपनी ने कहीं ना कहीं अपने इन्वेस्टर को रिटर्न बनाकर ही दिया है। वही बैलेंस शीट की बात करेगा तो कंपनी ने अपने रिजर्व को यहाँ पर माइनस कर लिया है, जो कि काफ़ी माइनस पॉइंट हो जाता है, जबकि बोरोइंग को कंपनी ने यहाँ पर काफ़ी हद तक कंट्रोल किया है। तो यह प्लस पॉइंट कंपनी के लिए हो जाता है कि अपने कर्ज को यहाँ पर कंपनी कम कर रही है धीरे धीरे करके। और वही प्रमोटर होल्डिंग की बात करेंगे तो प्रमोटर की 44.6 प्रतिशत की होल्डिंग है, जबकि प्रमोटर ने 88 प्रतिशत की तकरीबन यहाँ पर गिरवी रख रखा है, जो कि माइनस पॉइंट हो जाता है। प्लस पॉइंट की बात करेंगे कि यहाँ पर एफ आई एस की जीरो पॉइंट सेवेंटी सिक्स प्रतिशत की होल्डिंग थी, अभी एफ आई एस ने टू पॉइंट जीरो फोर प्रतिशत की होल्डिंग को बना लिया है, जो कि यह प्लस पॉइंट है। और डी आई एस की भी यहाँ पर अच्छी खासी होल्डिंग है, लेकिन डी आई एस ने भी यहाँ पर थोड़ा बहुत बिकवाली किया है, जो कि माइनस पॉइंट हो जाता है। पब्लिक के पास फोर्टी सेवन पॉइंट ट्वेंटी नाइन प्रतिशत की होल्डिंग है। तो ऐसे penny stock काफ़ी रिस्की होते हैं गाइस, और रिटर्न भी अच्छा खासा बनाकर दे जाते हैं। तो आपको बहुत कम ही पैसा लगाना चाहिए और इन्वेस्टमेंट करने से पहले एक रिसर्च जरूर कर लेना चाहिए। वीडियो फॉर एजुकेशन पर्पज़ के लिए धन्यवाद।